नमस्कार, नमस्कार, मानने प्रधान मंत्री शिनरेंद्र मोदी जी, मैं सुनेना त्रिपाथी पिष्णमूर्थी वाल स्कूल कटक ओडिसा से हूँ, मेरा प्रश्न यह है कि कक्षिया में बिद्यार्थियों को रूची पुन पढ़ाई के लिए केसे आकरशित करें तथा जी सुननन्या त्रिपाथी विश्ट रूची विश्ट गाइदंस अन्जी पूदेंग गाएदनेग्स थे जी, मैं सुने आपने, प्रभाद प्रश्निर। वाता है कि टीचर अपने में खोई रहते हैं अब यह तो मेरे आधावा के बोला आपने पकड़ लिया वो एक निश्चीत शिलेबस्त बीस मिनिट तीस मिनिट बोलना है अपना कड़कड़ बोल देते हैं और फिर इसमें कोई हिलेगा इधर उदर तो देखा होगा आपने मैं तो मेरे अपने बच्पन के अनुभव की बात बता तो आजकार तो टीचर अच्छे होते हैं मेरे जमाने में शायद ऐसा नहीं होगा इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है लेकिन कभी-कभी मैं देखा था कि टीचर जो तैयरी करके आये हैं और अगर वो भूल गए तो चाहते नहीं कि बच्चे पकड़ लें उनको उनकों बच्चों से छिपाना चाहते हैं तो वो क्या करते हैं एक काती दर्व एई खड़ा हो जाओ क्यों ऐसे बैठा ये क्यों ऐसा कर रहा है क्यों ढिखना कर रहा है यहने पूरी पांच साथ मिन्ट उसमें लगा देंगे इतने में अगर विशेय याद आ गया तो गाड़ी वापिस आएगी वरना फिर मानों कोई हस पड़ा उसको पगड़ेंगे क्यों हस साथ हुआ है अचा आज भी ऐसा ही होता है नहीं नहीं ऐसा नहीं होता होगा अब तो टीचर बहुत अच्छे बते हैं आपने देखा होगा टीचर भी अभी मुबाइल फोन पर अपना सिलिवस लेकर आता है कि मुबाइल देख करके पड़ाता है ऐसा करता है ना और कभी उंगली धरुदर डब गई तो हाथ से निकल जाता है वो खोटता रहता है कि उसने पूरी तरह टेकलोलोजी को सिखा नहीं है जरूरी दो चार चीज़े सीख लिए और इधर उंगली अड़ गई तो फिर वो डिलीट हो जाता है या खिसक जाता है हाथ नहीं लगता बड़ा परिशान हो जाता है शर्दियों में भी पसे ना सूर जाता है उसको कि दूसरों पर एक्स्ट्रा रॉब जमाना है ताकि अपनी कमिया बाहर ना आए है मैं समझता हूं हमारे शिक्षक मित्रों ने विद्यार्थियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे है विद्यार्थी आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है यह हमारा ब्रह्म है टीशर के मन में होता है कि विद्यार्थी आपकों कोई सवाल पूसता है तो आपकी एक्जाम ले रहा है जी नहीं अगर विद् जिग्यासा है आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए उसकी जिग्यासा ही उसकी जिंदगी की बहुत बड़ी अमानत है किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए उसको टोक मत दीजिए उसको सुरिए आराम से सुरिए अगर जवाब नहीं आता है तो आप उसको कहिए देख बेटे तुन्हें बहुत अच्छी बाप कही है और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूँगा तुम मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे और मैं भी तुमको समझने की प्रहस करूँगा इविचार तुम्हें कहां से आया और मैं भी कोशिश करूँगा इन बिट्विन मैं गर जा करके स्टड़ी करूँगा जाना गूगल पर जाऊंगा इदर जाऊंगा पूछ लूँगा और फिर मैं तयार होकर क्या हूंगा फिर दूसरे दिन मैं उसको पूछूँगा अच्छा वह में विचार आया कहां से इतना उत्तम विचार इस सुम्हरम कैसे आया तुम्हें उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सच मुछ पैसा नहीं है रियालिटी यह है उसको तुरंट स्विकार कर जेगा और आज भी स्टूडन्स अपने टीचर की कही हुई बात को बहुत मुल्यवान समगता है अगर एकाद गलत बात बता दी एकाद गलत बात बता दी तो उसकी जिन्दगी में वो रजिस्टर हो जाती है और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है हमने बात में भी बताएं तो चलता है कि दूसरा डिसिप्लीन का सवाल है कि ट्रास में कभी कभी टीचर को क्या लगता है अपना रुबाब प्रभाव पैदा करने के लि कि दूसर ही समझें इसको रहे के अब करता रहे तु तूर में में टेपर रहे है कि कि डांट देंगे पीजिए महनत कर रहा होँ इतना पड़ा रहा हो तूनको कूभ समझ नहीं हारी अगर मैं टीचर होता तो अब करmeter आ है जो बहुत अच्छे ब्राइट है उनको कहता आचा बताओ भें तुम कैसे समझे इसको बढ़िया समझाएगा तो जो नई समझ रहा है वो स्टूरूंट की भाष़ा अच्छी तरह समझेगा उसको समझा जाएगा और जो अच्छे स्टूरंट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूँ तो अच्छे बनने की competition शुरू होगी स्वाभावी कृते competition शुरू होगी दूसरा जो इस प्रकार चे अनुशासन में नहीं है ध्यान के अन्दित नहीं करता है ट्रांस में भी कुछ रूज और activity करता है टीचर अगर उसको अलग बुलाने है अलग बुला करके बात करें प्यार से बात करें देख्या कल कितना बढ़िया भी शहता अब तुम खेल रहे थे अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो तुम्हें में जाएगा मैं भी देखूं क्या खेलते थे अच्छा बताओ तुम यह खेलने का काम बाद में करते हैं और तुमने ध्यान दिया हो तो फाइदा होता यह नहीं होता उससे अगर समवाद करते हैं तो उसको एक अपनापन महसूस होता वो कभी इंडिसिप्लिन नहीं करता लेकिन उसके इगो को अपने अगर हट किया तो फिर दिमाग फट गएगा कुछ लोग चतुराई भी करते हैं चतुराई भी कभी कभी कान आती है जो सबसे सरारती लड़का होता है उसी को मोनीटर बना जेते हैं कि बनाते हैं ने कि मोनिटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको जड़ा ठीक करता है और सब को ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़्यस करता है अपनी बुराईयों को कंट् क्लासरूम का इंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूँ कि हमें डंडा लेकर के डिसिप्लीन वाले रास्ते नहीं चुनने चाहिए हमें अपना पन का ही रास्ता चुनना चाहिए अपना रास्ता चुनेंगे तब ही लाब होगा बहुत बहुत धन्यवाद